हाई अब्रिवन हलो बच्चों उम्मीद है आप बहुत अच्छों होगे एक बहुत भेथरीन चीज हम लोग आज डिसकस करने वाले हैं हम लोग ने इक ब्रिच को लॉंच किया है तो यह ब्रिच को जो है यह 6-10 क्लास के बच्चों के लिए है हमने जो बनाया है स्पेशली बनाया है तो इसमें ब्रिच कोर्ज में हम लोग बच्चों के फंडामेंटल कंसिप्ट क्लियर करने वाले हैं साइंस के और मैस और इंग्लिश के अक्सर होता है बच्चों को फंडामेंटल कंसिप्ट क्लियर नहीं होने की वज़े से बहुत दिक्कते आती है साइं दिख्कत आती और हो सकता कि उनके अंदर इंफेरियर कॉंप्लेक्स बेट जाए या वो डर जाए तो यह सब ना हो तो उसके लिए उनका बेज पक्का होना बहुत जरूरी है अगर उनका बेज पक्का रहा तो वह आसानी से आगे का सफर कर लेते और बहुत अच्छे फैसल ल अगर अच्छी हो तो बाकी चीज़े समझने में उनके आसानी जाती आगे एकेडमिक में और मैट्स का दर तो अलमोस सारे बच्छों होता है तो हम जो कोर्स बना गया है उसमें 50 प्लस कोर्स कोर कंसिप्ट मैट की पढ़ाने वाले हैं फंडमेंटल कंसिप्ट वो भी हम लो हम लोग यहां पर बनाने की कुशिश करने वाले हैं मैट्स में तो मतलब खेल में आप मैजिक के साथ बच्चों को मैथमेटिक्स करें आप मतलब उनको मजा आएगा ऐसा मैथमेटिक्स करने वाले हम लोग साथ साथ साइंस के जो फंडमेंटल कंसिप्ट है बेज है जो मु विज्वल कंसिप्ट उनके पूरे क्लियर होगे हैं ताकि बच्चों को ना साइंस का डर निकल जाए और साइंस में इंट्रेस्ट पूरी तरह से उनका वह हो जाए उसके साथ-साथ-साथ- इंग्लिश में हम लोग क्या कराने वाले बच्चों को जो सबसे इंपॉर्डंट है मेरे लिहास से बच्चों का कॉंप्रेंशन बच्चों को पढ़कर समझ भी नहीं आता एक्स ऐसे लिखे होते हैं कॉंपॉंट और कॉंप्लेक्स सेंटेस में कॉंप्लिकेट फ्रेज़स के साथ तो बच्चों को समझना बहुत मुश्किल जाता तो ऐसी सिच्वेशन में हम तो यह बहुत बहतरीन कोर्स है जो कि 6-10 की क्लास की बच्चे 6-10 क्लास के स्टूट कोई भी स्टूट जोइन कर सकता इसको यह सब के लिए खुला है 45 देज का कोर्स रहेंगा 45 देज में यह पुरा मुकमल हम कोर्स बच्चों को कराने वाले हैं यह ओनलाइन भी है और ऑफ अगर आपको जो भी बच्चे इसमें एक ओफर दे रहे हैं लोग अभी कि इसका टोटल जो प्राइज है वो तीन हजार रुपे फीस है 45 दिन के बड़ अभी हम लोग इसको एक हजार में ही दे रहे हैं तो अभी ओफर खुला है तो जो भी इंट्रेस्टेड बच्चे है य बच्चे हैENS computator कि इसमें आपको नचश एग टियुक को एलम हम खाल नहां घर रहे हैं बबचागा एक हजार लगाए जयुकतुक इसमें जखी